Hello student, welcome back to Humanities Adda247. I Anita Sharma, your history mentor. तो स्टूडेंट, आज के इस सेशन में समझने वाले हैं हमारी history का chapter 11, जिसका नाम है rebels and raj. Rebels and raj जो कि पूरा टोटली डिपेंड करता है 1857 के रिवोल्ट से। तो इस पूरे चैप्टर को हम अठारह सौ सत्तावन की क्रांति भी कह सकते हैं, क्योंकि इसमें पूरा चैप्टर जो है इसी के ऊपर ये बेस किया गया है। तो बिना टाइम वेस्ट के हम अपना चैप्टर को स्टार्ट करते हैं, सेशन को स्टार्ट करते हैं, जिसका नाम है rebels and the राज, मतलब कि विद्रोह और राज क्या होता है, राइट। तो इस पूरे चैप्टर को हम समझने वाले हैं इसके दौरान। तो सबसे पहले हम इसका जो इंट्रोडक्शन पार्ट होगा बच्चे वो समझते हैं, पैटर्न ऑफ द रिबेलियन। देखो बच्चे, जब कोई रिवोल्ट होता है तो इसके पीछे बहुत बड़ा रीजन होता है, मतलब कि कुछ चेंज आने वाला है। तो क्या चेंज आने वाला है? तो सोसाइटी में कुछ ना कुछ गलत हो रहा होगा जिसकी वजह से लोग परेशान हो गए हैं। अब वो कुछ चेंज लाना चाहते हैं, लेकिन चेंज आएगा कैसे? कहीं ना कहीं से तो शुरुआत होगी इसकी। तो जब ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी हमारे इंडिया पर रूल कर रही थी, बहुत ज्यादा अत्याचार कर रही थी, तो इस अत्याचार को खत्म करने के लिए कहीं ना कहीं से तो शुरुआत होनी ही थी। तो ये शुरुआत होती है हमारे 1857 के रिवोल्ट के द्वारा, ठीक है। अब वो 1857 का रिवोल्ट कब और कहां से स्टार्ट हुआ, तो यहां पर थोड़ा सा हम इसको समझते हुए चलेंगे। इसको सबसे पहले हम समझते हुए चलेंगे, इसको सिपोय म्यूटिनी क्यों कहा जाता है। How did the mutinies begin. Mutinies का मतलब होता है जब किसी एक काम को बड़े लेवल पर मना कर दिया जाता है उसको म्यूटिनी कहा जाता है। मैंने क्या कहा, जब किसी एक काम को बड़े लेवल पर सेम काम को मना कर दिया जाए, लोग कहेंगे कि हमें ये काम नहीं करना, तो उसको म्यूटिनी कहा जाता है, उसको विद्रोह कहा जाता है, ठीक है। Now the sepoy began their action. अब ये सेपोय क्या होता है? सेपोय होता है बच्चे, सिपाही को सेपोय बोलते हैं। जैसे अंग्रेज लोग होते थे ना, वो, वो क्या करते थे, जैसे उनका टंग ट्विस्ट ऐसा ही होता है कि वो, अ, सिपाही नहीं बोल सकते, क्योंकि हमारे इंडिया में इसको सिपाही बोलते हैं, वो सिपाही ना बोलकर इसको सिपाही सिपाही बोल, बोला करते थे, ठीक है। तो sepoy began their action with the signal. एक दिन क्या होता है कि सिपाहियों ने विद्रोह कर दिया, बड़े लेवल पर विद्रोह कर दिया, किसी को कुछ कानो कान खबर भी नहीं थी कि ऐसा भी कुछ हो सकता है। तो होता क्या है, विद अ सिग्नल, एक सिग्नल के साथ में, एक अलार्म के साथ में, एक, एक वो कहते हैं ना कि बिगुल बजा देने वाला, वो काम किया था सिपाहियों ने। Firing of the evening gun and the sounding of, of the bugle. तो उन्होंने क्या किया, बिगुल। तो शाम का टाइम था, उन्होंने जोर जोर से हवा में फायरिंग करना स्टार्ट कर दिया। अंग्रेज सरकार घबरा गई, यार इन सिपाहियों को हो क्या गया, इनको इंडियन सोल्जर्स को हो क्या गया कि अचानक से ये हवा में फायरिंग कर रहे हैं। उन्होंने एक तरह का आगाज कर दिया, बिगुल बजा दिया, लेकिन किस चीज का हमें भी तो पता चले। तो वो किस, किसका बिगुल बजा रहे थे? दे सीज द, उन्होंने क्या किया कि फायरिंग, हवा में फायरिंग करने के बाद seize their bell and the arms and the plunder of the treasury. उन्होंने जो ये अलार्म वगैरह होते हैं जिससे अलर्ट हो जाया करती थी, सबको तोड़ फोड़ डाला था, साथ में उनकी ट्रेजरी जो थी, खजाना जो, वो लूट लिया। They attack their government buildings. उन्होंने गवर्नमेंट की जितनी बिल्डिंग्स थी उस पर अटैक किया, चाहे उसमें वो जेल आ गई थी, चाहे उसमें ट्रेजरी आ गई थी, चाहे वो पुलिस स्टेशन आ गए थे, कुछ भी आ गए थे, तो उन्होंने जो गवर्नमेंट बिल्डिंग थी उनको तहस नहस करना स्टार्ट कर दिया। टेलीफोन लाइंस, जो टेलीफोन ऑफिस थे, टेलीफोन लाइन को कट कर दिया गया, रिकॉर्ड रूम को जला दिया गया, बंगलोज को भी जला दिया गया, सभी चीजों को तोड़ फोड़ दिया गया। भाई इतना गुस्सा क्यों भर गया था उनके अंदर? कुछ ना कुछ तो रीजन होगा ना। वो रीजन क्या था वो हम आगे अभी डिस्कस करेंगे। Everything and everybody connected with the white began a target. हर कोई ये चाहता था, हर सभी का एक टारगेट था, सभी का एक ही शिकार था कि ये जो व्हाइट पीपल है इन्होंने बहुत ज्यादा हमारे ऊपर अत्याचार किया है, इनको तो अब सबक सिखाने का टाइम आ गया है, बहुत हो गया है, इनकी मोनोपोली बहुत हो गई है, तो इनको सबक सिखाना हमारे लिए बहुत जरूरी हो गया है। तो इस तरह से वो तोड़फोड़ मचाते हुए और व्हाइट मैन के अगेंस्ट वो एक विद्रोह स्टार्ट कर देते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट क्या कहता है, लीडर्स एंड द फॉलोअर्स। तो इनको लीड कौन करेगा? अब बोलोगे मैडम पहले रीजन तो बताइए कि रीजन क्या था। तो बच्चे इसके रीजन बहुत टाइप के रीजन थे। देखो गुस्सा जो है ना वो एकदम से नहीं आता है, तो इसके पीछे जो भी विद्रोह होता है, रिवोल्ट होता है, तो उसके पीछे बहुत टाइम कंज्यूम किया होता है। तो एक बर्दाश्त करने की जो लिमिट होती है ना वो क्रॉस हो जाती है जब उनका लोगों का गुस्सा फूट पड़ता है, और यही जो है वो विद्रोह में कन्वर्ट हो जाता है, रिवोल्ट में कन्वर्ट हो जाता है, राइट। होता क्या है कि हिंदू और मुस्लिम जो कि दोनों, दोनों सिपाही जो थे, हिंदू भी और मुस्लिम दोनों इकट्ठे जो है वो ब्रिटिश आर्मी में काम किया करते थे। अब उस काम के दौरान किसी ने, अ, जो है एक, एक रूमर फैल गया उस आर्मी के अंदर कि क्या किया गया कि अब जो तुम ये नई राइफल्स यूज कर रहे हैं ना, इसमें जो बुलेट यूज की जाती है उस पर पिग फिट, पिग और काउ फिट को यूज किया जाता है, मतलब गाय और सुअर की चर्बी का लेप उन पर किया जाता है और वो उस कारतूसों को, उन कार्टेजेस को मुंह से छीलना होता था, तो उसको अब हम मना कर, मतलब उसको मुंह से छीलना होता था जिससे हिंदू और मुस्लिम्स का दोनों का धर्म जो है वो भ्रष्ट हो जाता था, मतलब कि उनका धर्म टूट जाता था। अब जब ये बात सिपाहियों को पता चलती है, सिपाहियों को पता चलती है तो उन्होंने एकदम से मना कर दिया कि हम इन तरह, इस तरह के कार्टेजेस को हम यूज नहीं करेंगे, इस तरह के बुलेट्स को हम यूज नहीं करेंगे, क्योंकि हम, गाय हमारी जो है होली एनिमल है और, अ, पिग को इस्लाम धर्म में निषेध माना जाता है, मतलब प्रोहिबिशन है। तो हम ये दोनों ही, अ, जो एनिमल हैं दोनों की अपनी अपनी धर्म में मान्यता है, तो हम इसको यूज नहीं करेंगे। तो बड़े लेवल पर क्या किया गया, इसको मना कर दिया, इसीलिए इसको सिपाही म्यूटिनी कहा गया, इसीलिए इसको सिपाही विद्रोह कहा गया है। सबसे पहले ये स्टार्ट होता है कहां पर, बैरकपुर। जो बैरकपुर में जो एक छावनी थी, बैरकपुर छावनी थी, जिसे मंगल पांडे काम करता था, तो सबसे पहले इन्होंने इसको स्टेप आउट किया, राइट। अब होता क्या है इसमें कि the fight of the British leadership. अब देखो मंगल पांडे को ये लगा, मंगल पांडे ने जब इसके अगेंस्ट जो पहला स्टेप आउट किया तो उन्होंने सोचा, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने सोचा कि अगर इसी तरीके से एक एक करके भारतीय अपना सर उठाते रहे या हमारे खिलाफ आवाज उठाते रहे तो ऐसे तो सिचुएशन आउट ऑफ कंट्रोल हो जाएगी। तो मंगल पांडे को फांसी दे दी गई, ठीक है, मंगल पांडे को फांसी दे गई। अब जब ये बात देखो, एक जो छावनी होती है ना, छावनी क्या होती है, जैसे जो हिंटरलैंड होते हैं, हिंटरलैंड्स होते हैं कि छ-, अ, जो सेना की छोटी छोटी टुकड़ियां, यानी कि थोड़े थोड़े सिपाही को कहीं कहीं जगह पर रिक्रूट कर दिया जाता है कि थोड़े सिपाही यहाँ पर होंगे, थोड़े सिपाही वहां पर होंगे, ठीक है। तो उनको कहा जाता है छावनी, जहां पर सिर्फ और सिर्फ सोल्जर रहा करते थे। अब उनको पता चला कि इस तरह के कार्टेजेस यूज होते हैं, तो उन्होंने मना कर दिया। तो मंगल पांडे ने जो सबसे पहले इसको स्टेप आउट किया, तो किसी काम को मना करने से अब ब्रिटिश गवर्नमेंट जो थी वो चुप नहीं बैठेगी, तो उन्होंने ताकि आगे आने वाले लोग इससे सबक सीख सके तो मंगल पांडे को फांसी दे दी गई 8 मार्च को, ठीक है। 8 मार्च अठारह सौ सत्तावन को मंगल पांडे को फांसी दे दी गई, right. The British fight the leadership and the organisation were required for this. अब ये जब इस एक छावनी से जब ये बात दूसरी छावनी पहुंचती है, तीसरी छावनी पहुंचती है, इस तरह से पूरे आर्मी में ये बात फैल जाती है, एक आग की तरह फैल जाती है कि हमारे किसी सिपाही भाई को फांसी पर लटका दिया गया और इस इस रीजन से लटकाया गया है, उनको फांसी दे दी गई है। अब यूनिटी बहुत ज्यादा थी उस टाइम में हिंदू मुस्लिम में, तो उन्होंने क्या किया कि अगर हमारे भाई बंधु को अगर तुम लोगों ने उसको फांसी दे दी है तो इसके खिलाफ हम एक्शन लेंगे, और यही एक्शन क्या कहलाता है, सिपाही विद्रोह कहलाता है। जब ये एक्शन, जब ये एक्शन कहां पर गया, ये एक्शन मेरठ में जाता है, ठीक है, मेरठ में जाता है, तो सिपाहियों ने वहां पर जो ब्रिटिश आर्मी पे काम कर रहे थे उन्होंने इन कारतूस को यूज करने से मना कर दिया। ये खाली र्यूमर था। इससे पहले जो कारतूस, कारतूस यूज किए जाते थे, कार्टेजेस यूज किए जाते थे बच्चे, वो बहुत ही लो क्वालिटी के थे। मतलब कि जैसे सोल्जर्स को किसी आ, बाहर कहीं लड़ाई वड़ाई के लिए भेज दिया जाता था, तो पहले क्या होता था कि गन पाउडर को भी, जो बारूद का पाउडर होता है, मतलब बारूद के बैग को भी एक उठाना पड़ता था और दूसरे पर वो जो ओल्ड राइफल्स थी उनको कंधे पर उठाना पड़ता था, तो बर्डन बहुत हो जाता था, उसको ऊपर लेके चढ़ना होता था। तो ईस्ट इंडिया कंपनी ने सोचा कि एक नई, एक नई एडवांस टेक्नोलॉजी के हमें राइफल लेकर आनी चाहिए जिस पर, जिसमें सिपाहियों को भी सहूलियत हो जाए और इतने भारी भारी बैग्स उठाकर ना ला जाने, ले जाने पड़े। तो इन पे क्या किया कि जो कारतूस होते हैं, ठीक है, अब जब नए तरह के जो कारतूस आए, कार्टेजेस आए, वो इस तरीके के थे कि पहले तो क्या होता था कि उनमें जो, जो बैग होते थे, दो बैग होते थे, एक में तो राइफल्स होती थी, दूसरे में क्या होता था, गन पाउडर होते थे। अब इन गन पाउडर को इन पुराने कारतूसों में पहले इनको फिल किया जाता था, भरा जाता था। तो कई बार ऐसा होता था फिल करते टाइम ये, ये बहुत ज्यादा फिल हो जाता था तो ये एक्सप्लोड भी हो जाता था, ये फट भी जाता था, तो इससे भी नुकसान होता था। दूसरा क्या था कि अगर ये कम इसमें फिल हुआ है तो वो चलता ही नहीं था, वो फुस्सी हो जाता था, <laughs> ठीक है ना। तो वो क्या होता था कि कभी कम कभी ज्यादा, और कभी ऐसा होता था कि आ, सौगी हो जाता था सीलन की वजह से, वो वैसे ही काम नहीं करता था। तो बहुत सारे इसके डिसएडवांटेजेस देखे गए थे। अब नई तरीके के राइफल्स लाई गई, नई तरीके के राइफल्स लाई गई तो उसमें, उसमें जो है अच्छी क्वालिटी के बारूद को भरा गया, मतलब ऑलरेडी बाय डिफॉल्ट वो भरी हुई आती थी। अब क्या होता है कि नई तरह के ये जो कारतूस आए, ये नई कार्टेजेस आए, इसमें ये जो सौगी होने का डर था, मतलब सीलन होने का डर था कि बारूद वो सील हो जाए, वो सीलन उसमें आ जाएगी, नमी आ जाएगी, उसमें मॉइस्चर आ जाएगा, जिससे कि वो फिर काम नहीं करता, जितना जितने अच्छे इफेक्टिवली अगर वो काम कर सकता है तो वो नहीं कर पाएगा।
तो इनमें ये जो न्यू कार्टेजेस थे इनमें पहले से ही बारूद भरी होती थी, तो यहाँ पर बार बार बारूद भरने का चक्कर ही खत्म हो गया था। इस पर जो एक ऊपर थ्रेड लगा होता था बच्चे, ये चारों तरफ से ना, चारों तरफ से क्या होता था, चारों तरफ से काउ और पिग, काउ पिग फिट की यहाँ पर इनको कोट किया कर दिया जाता था। मतलब गाय और सुअर की चर्बी का लेप बना करके, पाउडर बना करके उसको यहाँ पर इसको लेप कर दिया जाता था, ठीक है, ताकि ये अंदर इसमें सीलन ना पड़े। उसके बाद ये जो ये ऊपर आप ये थ्रेड देख रहे हैं, धागा देख रहे हैं, इसको मुंह से छीलना होता था। अब अगर गाय और सुअर की चर्बी का अगर इस पर लेप चढ़ा, उसको मुंह से छीलना होता था, तो हिंदू और मुस्लिम समझते थे ये तो हमें अपने धर्म से बिल्कुल ही अलग कर देंगे और हमें क्रिश्चियनिटी में आ, वो करा देंगे, एंटर करा देंगे, हमें क्रिश्चियन बना देंगे। तो ये खाली जस्ट रूमर था, किसी ने देखा नहीं था कि एक्चुअल में ये काम होता भी था कि नहीं, जस्ट रूमर था, अफवाह थी ये, ठीक है। तो ये धीरे धीरे अफवाह जो थी वो आसपास के इलाकों में फैल जाती है। तो सबसे पहले ये मेरठ वहां जाती है। मेरठ में तो मेरठ में क्या होता है कि वहां पर मेरठ के सिपाहियों ने बिल्कुल मना कर दिया कि हम कार्टेजेस को यूज नहीं करेंगे, ठीक है। तो जब जिन्होंने मना किया था, तो करीब आप ये देखिए, अगर मानकर चलिए कि उस उस आर्मी में मान लीजिए सौ हिंदू मुस्लिम सोल्जर्स हैं, सिपाही हैं, वो काम करते हैं, तो उनको जॉबलेस कर दिया, उनको नौकरी से निकाल दिया जो इस तरह की एक्टिविटी कर रहे थे। तो ये ईस्ट इंडिया कंपनी उनको एक लेसन देना चाहती थी कि अगर तुम इस तरह के जो एक्टिविटीज करोगे ना तो तुम्हें अपनी नौकरी से हाथ धोना पड़ेगा, कोई दिक्कत नहीं है, कल निकालते हो तो आज निकाल दो। उनको नौकरी से निकाल दिया, जॉबलेस कर दिया उनको। वो डरे नहीं, वो मायूस होकर नहीं बैठे कि यार हमें तो नौकरी से निकाल दिया, अब हमारा आ, काम कैसे चलेगा, अब हमारा घर परिवार कैसे चलेगा। नहीं, वो लोग चुप नहीं बैठे, वो मेरठ से चलकर फिर वो दिल्ली की तरफ आते हैं, मेरठ से चलकर फिर वो दिल्ली की तरफ आते हैं, ठीक है। तो मेरठ में कब ये सेपॉय म्यूटिनी होती है? टेंथ मई 1857 को, ठीक है, 1857 को 10 मई अठारह में ये लोग वहां पर सिपाही विद्रोह करते हैं। और जब इनको वहां से भगा दिया गया तो 11 मई, 11th मई 1857 को ये आते हैं दिल्ली। कहाँ आते हैं बच्चे? दिल्ली। और ये कहाँ से हुआ था? ये हुआ था मेरठ से। ये शुरू कहाँ से हुआ था? मेरठ से। वैसे तो बैरकपुर से हो गया था, लेकिन सिपाही विद्रोह बोला गया ना, तो वो हुआ था मेरठ से, ठीक है। तो मेरठ से आकर के क्या होता है कि टू फाइट द ब्रिटिश, अब ब्रिटिशों से फाइट करने के लिए कोई ना कोई तो लीडर होगा ना। अब जैसे क्लासरूम में कोई मॉनिटर होता है ना, वो क्लास का सीआर होता है, क्लास रिप्रेजेंटेटिव होता है कि स्टूडेंट की बात को मैडम तक पहुंचाए और मैम आपकी बात को आगे मैनेजमेंट तक पहुंचाए, ठीक है। तो यही काम कोई ना कोई तो मॉनिटर होगा ना, किसी को तो हेड बनाया होगा। अब ये लीडर कौन बनेंगे, कहाँ से बनेंगे, कैसे बनेंगे, ठीक है, वो यहाँ पर हम डिस्कस करते हैं। तो जब ये लोग दिल्ली आते हैं, मेरठ से चलकर दिल्ली आते हैं, तो दिल्ली में उस टाइम कौन रूल कर रहा था? बहादुर शाह जफर सेकंड रूल कर रहे थे, क्योंकि वो हिंदुस्तान, शहंशाह हिंदुस्तान थे, इसलिए वो सबसे बड़े हाई अथॉरिटी थी। और उस हाई अथॉरिटी से जब एक बार परमिशन मिल जाएगी ना, तो ये जो विद्रोह है ये एक बड़े लेवल पर फैल जाएगा, ठीक है। तो यही कहा गया, turn towards the Mughal ruler Bahadur Shah who agreed to become the nominal. अब ये सिपाही आते हैं, सिपाहीज आते हैं, सोल्जर्स आते हैं इनके पास में अपील लेकर के कि आप हमारे लीडर बन जाइए। और वो कहते हैं कि देखो भाई, अभी तो मैं बूढ़ा हो गया हूँ, अभी तो मैं ना तो भाग सकता हूँ, मैं ना मैं तलवार लाठी डंडे ये चला सकता हूँ, मैं तो कुछ कर ही नहीं सकता हूँ, तो मुझे किस तरह की हेल्प तुम मांग सकते हो, बताओ मैं क्या कर सकता हूँ तुम्हारे लिए। उन्होंने कहा आपको कुछ नहीं करना, आप इस डॉक्यूमेंट पे साइन कर दीजिए। वो डॉक्यूमेंट क्या था कि आपके एक रॉयल ऑर्डर को लेकर हम अलग अलग राजाओं के पास जाएंगे, जिससे कि वो हमारे इस विद्रोह में साथ देंगे, कुछ ना कुछ कॉन्ट्रीब्यूशन करेंगे, पैसों से मदद करेंगे, या हमारी आ, उसमें शामिल होंगे हमारी पार्टी में, या हमारे इस विद्रोह में शामिल होंगे, तो कुछ ना कुछ तो हमारी हेल्प करेंगे ना। तो आपके एक ऑर्डर को तो कोई मना नहीं करेगा, आप ऑर्डर दीजिए तो हम आपके ऑर्डर को फॉलो करवाएंगे, बस आपको इतना सा काम करता है, इस, इस, इत, इस पर साइन कर दीजिए। अब बहादुर शाह जफर को ये लग रहा था कि अगर मैंने साइन कर दिए तो ईस्ट इंडिया कंपनी नहीं छोड़ेगी उनको, और अगर मैंने साइन नहीं किए तो ये इंडियंस नहीं छोड़ेंगे मुझे। तो इनकी आफत आ जाती है। वो कहते हैं ना कि इधर गिरा तो कुआं, इधर गिरा तो खाई, और बीच में बहादुर शाह जफर की शामत आई। वो सिचुएशन हो रही थी। इन्होंने कहा यार हम इतने सालों से इंडिया पर रूल कर रहे हैं, इंडिया हमारे कहीं ना कहीं बहुत काम आया है और इंडियंस ने हमारा साथ भी दिया है, तो मैं देखा जाएगा जो होगा, मैं साइन कर देता हूँ। तो उन्होंने साइन कर दिया और फिर बहादुर शाह जफर इनके लीडर बन जाते हैं, ठीक है। तो नॉमिनी लीडर बन जाते हैं। तो अब ये लीडर दिल्ली से जैसे नाना ये बन, बन गए कौन, बहादुर शाह जफर, ये आ, बन गए आपके कौन, नॉमिनी हेड बन गए। वैसे तो तात्या टोपे इसको लीड करेंगे, लेकिन नॉमिनी हेड बन गए। कानपुर से नाना साहेब बनते हैं, ठीक है, the sepoy people of the agreed, ठीक है, नाना साहेब कानपुर से बनते हैं। झांसी से रानी लक्ष्मीबाई बनती है, ठीक है, leadership of the uprising, right. Kunwar Singh कहाँ से बनते हैं? कुंवर सिंह जो कि एक लोकल जमींदार थे, कहाँ के? आरा, बिहार के। ये आरा एक जगह है कहाँ? बिहार में, ठीक है। टुक द लीडरशिप. तो इन इन लीडर ने लीडिंगशिप लेते हैं ये और इस रिवोल्ट को आगे बढ़ाते हैं। तो ये कौन है बच्चे? ये है बहादुर शाह जफर। ये कौन है? नाना साहेब। नेक्स्ट आता है ये कौन है? रानी लक्ष्मीबाई। और ये कौन है? ये है कुंवर सिंह, ठीक है, ये है कुंवर सिंह। तो इस तरीके से लीडर्स ने इनका साथ दिया और साथ देने के बाद जब ये लीड करते हैं तो ये विद्रोह एक थोड़े से बड़े लेवल पर पहुंच जाता है, यानी कि नॉर्थ इंडिया में पहुंच जाता है, फैल जाता है। अब अगर हम बात करें कि इसकी र्यूमर और प्रोफेसिस की, र्यूमर्स क्या था बच्चे, अफवाह क्या थी? अफवाह ये फैलाई गई थी कि कार्टेजेस में गाय और सुअर की चर्बी का आ, को उससे कोट किया गया है, उसको कवर किया गया है, तो ये हमारे धर्म से हमें अलग ले जा रहा है और ये हमारे धर्म को परिवर्तित कर देंगे, यानी कि हमें हिंदू मुस्लिम से और हमें ये क्रिश्चियन बना देंगे, जो कि हम बनना नहीं चाहते हैं, तो हम इसको यूज करना ही छोड़ते हैं। तो रूमर, रूमर ये था एक। तो दूसरा ये था कि जो मार्केट में जो फ्लोर जो आटा होता है वो जो सेल होता है वो भी, उसमें भी हो सकता है कि इन अंग्रेजों ने उसमें भी, उस फ्लोर में भी, उस आटे में भी काव और पिग फैक्स के बोन्स का पाउडर मिलाया हो, तो अगर हम उसको खाएँगे तो भी हम अपने धर्म से अलग हो जाएँगे। तो आटा खरीदना ही उन्होंने बंद कर दिया। घरों में चाके से वो, चक्की से वो क्या करने लगे, आटे को पीसने लगे। The sepoy and the common people refuse to touch the atta, तो उन्होंने मना कर दिया। The there was a fear and the suspicions the British wanted to convert in Christianity. ठीक है, नेक्स्ट कहता है ब्रिटिश अडॉप्टेड द पॉलिसीज। अब why did the people believe in rumour, तो लोग इन र्यूमर पर विश्वास उन्होंने क्यों किया, इसके पीछे भी, विश्वास करने के पीछे भी रीजन था। तो कहीं ना कहीं ये भूमिका पहले बन चुकी थी, कहीं ना कहीं बेस तैयार हो गया था। अब ब्रिटिशर्स ने हालाँकि डेवलपमेंट के लिए स्कूल खुलवाए जहाँ पर गर्ल्स को भी शिक्षा दी जाती थी, जहाँ पर गर्ल्स को भी एजुकेट किया जाता था। अब हमारी सोसाइटी में तो पहले से ये था, बहुत टाइम पहले से, कि लड़कियों को पढ़ा पढ़ाना लिखाना नहीं चाहिए, इनका काम तो सिर्फ घर की देखभाल करना है, घर के आ, काम कर काम काज करना होता है, खाना वाना बनाना होता है, घर की देखभाल करो, बच्चे संभालो, ये करो वो करो, दैट्स इट। लेकिन अंग्रेजों के आने से उन्होंने विमेन को एजुकेट करना स्टार्ट किया। जब विमेन एजुकेट होंगी तो डेवलपमेंट धीरे धीरे बढ़ने लगेगी। तो ये मानते थे कि इस तरह से अगर ये उनको एजुकेट कर रहे हैं तो ये एजुकेट होने के बाद ये अपने राइट से अवेयर हो जाएँगी और ये कहीं ना कहीं वो अपने घर से धीरे अलग हो जाएँगी और उनके सामने उनकी जबान खुलने लगी। कुछ इस तरीके का ये था। ठीक है, साथ साथ में अंग्रेजों के आने के बाद ये इस तरह का जो सिस्टम फैला हुआ था, सती सिस्टम, चाइल्ड मैरिज था, विडो मैरिज था, तो इस तरीके का ये जो इस तरीके का जो ये सिस्टम फैला हुआ था, तो ईस्ट इंडिया कंपनी के आने के बाद ब्रिटिशर्स ने क्या किया, इस तरह की जो बैड इविल्स फैली हुई थी, बुराइयाँ फैली हुई थी, इसको अबॉलिश कर दिया with the help of social reformers, समाज सुधारक जैसे राजा राम मोहन राय थे। तो राजा राम मोहन राय की हेल्प से 1829 में इस सती सिस्टम को अबॉलिश कर दिया जाता है, अबॉलिश कर दिया जाता है। साथ साथ में चाइल्ड मैरिज को भी बैन कर दिया जाता है कि कोई बचपन में शादी नहीं करेगा, यानी कि जो नाबालिग होते हैं उनकी शादी नहीं करवाई जाएगी। साथ साथ में अगर विडो हो जाती है, अगर वो विडो हो जाती है, विधवा हो जाती है, तो उसको दोबारा शादी करने का राइट नहीं था, लेकिन ब्रिटिशर्स ने इस एक्ट को पास किया और विडो रिमैरिज जो है वो होने लगी थी। अब इस तरह के इतने सारे काम, रिफॉर्म्स तो हो रहे थे और कहीं ना कहीं हिंदू मुस्लिम ये सोच बैठे थे कि ये हमें वेस्टर्नाइजेशन की तरफ ले जा रहे हैं, ये हमें क्रिश्चियन बनाने की तरफ लेकर जा रहे हैं कि इनके सारा, इनका पूरा रास्ता साफ हो जाएगा और ये हमें क्रिश्चियनिटी में कन्वर्ट करा देंगे। ठीक है, तो ये पूरा का पूरा क्या था, ये इनका प्लान था। ठीक है, ये है 1859। अब आती है बात आगे की, तो 1851 में जो कि लॉर्ड डलहौजी थे, ये क्या करते हैं, अवध को, अवध उस टाइम में सबसे प्रोस्पेरियस स्टेट माना जाता था। क्यों माना जाता था? क्योंकि अवध में बहुत सारी धन दौलत थी, एक बहुत बड़ा एरिया था, पॉपुलेशन भी था, उसकी फर्टिलिटी, उसकी सॉइल की फर्टिलिटी भी बहुत ज़्यादा थी, ठीक है। इस वजह से वो कैप्चर करना चाहते थे अवध को। तो लॉर्ड डलहौजी ने 1851 में, 1851 में, 1851 में एक कमिटमेंट दी। वो कमिटमेंट क्या थी कि मैं एक ना एक दिन इस अवध को पाकर रहूंगा, ये आज तुम लिख लो कहीं भी कि मैं इस अवध को कैप्चर करके रहूंगा। तो उन्होंने एक लाइन बोली, a cherry that will drop into our mouth one day, कि अवध एक ऐसी चेरी है जो एक ना एक दिन हमारे मुंह में आकर गिरेगी। और इसके लिए लगातार एफर्ट्स करते रहे, लगातार प्रयास करते रहे और ये अवध को कैप्चर कर लेते हैं। 1851 में governor general Lord Dalhousie describe the kingdom of the Awadh as a cherry will drop into our mouth one day the 5 years later. और क्या होता है 1856 में, यानी कि बिल्कुल ठीक 5 साल बाद 1856 में ये अपने मकसद में कामयाब हो जाते हैं और अवध इनके एम्पायर में शामिल हो जाता है। ये अवध को अपने साम्राज्य में, अपने ब्रिटिश एम्पायर में इसको इंक्लूड कर लेते हैं। फिर आता है subsidiary alliances had been impose on Awadh. Awadh पर कौन सी, कौन सी, आ, जो एक वो, आ, व्यव-, एक वो थी, बोल, क्या बोलेंगे, पॉलिसी जो थी वो कौन सी लागू की गई थी, वो थी सब्सिडरी अलायंसेस। अब बच्चे बहुत कंफ्यूज होते हैं कि मैडम ये सब्सिडरी अलायंसेस क्या होती है। सब्सिडरी अलायंसेस होती है बच्चे सहायक संधि जिसको बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको? सहायक संधि जिसको बोलते हैं। इसके अकॉर्डिंग कोई भी इंडियन रूलर, कोई भी भारतीय राजा बिना अंग्रेजों की परमिशन के किसी दूसरे के साथ ट्रेडिंग रिलेशन नहीं बनाएगा, ना वो आर्मी रखेगा। जो भी आर्मी होगी वो ईस्ट इंडिया कंपनी की तरफ से वही सोल्जर्स वो बनाएगी और उन सोल्जर्स का पूरा का पूरा एक्सपेंडिचर, पूरा का पूरा खर्चा जो है वो पर्टिकुलर राजा ही देगा। साथ में उनको सालाना पैसे भी देगा उनके, अ, उसके लिए, रख रखाव के लिए। तो अगर तो तुम इन, इन, अ, शर्तों को मानते हो, इन टर्म एंड कंडीशन को मानते हो तो, तो ठीक है, नहीं तो तुम्हें हमसे बैटल करना पड़ेगा, नहीं तो तुम्हें हमसे लड़ाई करनी पड़ेगी, फाइट करनी पड़ेगी, तब भी तो पूरा राज्य हमारे हाथ में आएगा, फिर तो तुम्हें डिस्कार्ड कर दिया जाएगा, तो तुम अपने राज्य से भी हाथ धो बैठोगे और साथ में पूरा तुम्हारा राज्य हमारे हाथ में आ जाएगा, वो अलग। उन्होंने कहा ठीक है, तो उन्होंने सहायक संधि पर क्या कर दिए, हस्ताक्षर कर दिए और उनको अब अंग्रेजों की तरफ से जो भी परमिशन मिलती थी वो उसी के अकॉर्डिंग चलते थे। अंग्रेजों की तरफ से, ब्रिटिशर्स की तरफ से, ईस्ट इंडिया कंपनी की तरफ से यहाँ पर उनको इंश्योरिटी दी गई, उनको इंश्योर किया गया कि तुम्हारे ऊपर कोई आंच नहीं आएगी, तुम्हारे पर कोई भी दूसरा राजा अटैक नहीं करेगा तुम्हारे राज्य पर, ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो ये दोनों तरफ से जब बातें हुई तो वो एग्रीमेंट साइन किया गया और अवध पर भी इसी, इसी तरह की तरह का सिस्टम जो है वो इम्पोज कर दिया गया। The term of the alliance the Nawab had to be disband the military. अब ये कैसे पॉसिबल होगा, क्योंकि अवध का नवाब जब तक रहेगा, जिसका नाम था वाजिद अली शाह, जिसका नाम क्या था बच्चे, वाजिद अली शाह। ये वाजिद अली शाह ये लोगों का एक तरीके से भगवान था, ठीक है, वाजिद अली शाह। लोग इसको बहुत पसंद करते थे, अपने, अपने फादर की तरह से ट्रीट करते थे, कि भगवान की तरह से ट्रीट करते थे कि बहुत ही अच्छे राजा हैं। अब इसको हटाना था तो इसको हटाने के लिए उन पर क्या लगा दिया गया, उस पर मिस गवर्नेंस का एलिगेंस लगा दिया गया, मतलब कुशासन की नीति का आरोप लगा करके और इनको, आ, वहां से निकाल करके और कलकत्ता भेज दिया। कहाँ से? आ, इससे अवध से निकाल करके इनको कलकत्ता रवाना कर दिया कि तुम्हारे बस का रूल अगर करना नहीं है, तुम ठीक से रूल नहीं कर पा रहे हो तो तुम यहाँ से निकलो, जाओ यहाँ से, और इनको कलकत्ता भेज दिया गया। सेम ऐसे ही जब, अ, बहादुर शाह जफर ने जब इस पर एग्रीमेंट पर साइन किया, एग्रीमेंट सॉरी इस पर डॉक्यूमेंट पर जब साइन किया था, तो जब ये बात ईस्ट इंडिया कंपनी को पता चली तो उन्होंने बहादुर शाह जफर को शहंशाह हिंदुस्तान की पोस्ट से हटा करके उनको वहां से एग्जाइल कर दिया और रंगून भेज दिया कि तुमने काम हमारे खिलाफ गलत किया है तो तुम भुगतो अब जो तुमने काम गलत किया है। तो उनको वहां से देश निकाला दे देते हैं और रंगून काला पानी भेज देते हैं जहां पर उनकी डेथ हो जाती है, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं, तो नेक्स्ट क्या कहता है, what what the rebels wanted to vision of the unity. ये क्या चाहते थे, ये जो, जो, अ, म्यूट, ये जो सिपाही विद्रोह हुआ था, ये सिपाही क्या चाहते थे, या ये जो पूरे के पूरे ये जो जनता थी, पब्लिक थी, ये क्या चाहती थी? पब्लिक ये चाहती थी कि जो जैसा हमारे पास चल रहा है ना, जैसा हमारा सिस्टम चल रहा है वैसे चलने दिया जाए, ठीक है। तो the rebellion scene was war in which the both Hindu and Muslim had equally loss and profit. अब ये जो पूरा का पूरा विद्रोह चल रहा था, अब चाहे वो इसमें हिंदू मुस्लिम जीतें, सिपाही जीतें या हारे, तो हिंदू और मुस्लिम दोनों का लॉस और प्रॉफिट एक जितना ही होगा, क्योंकि दोनों मिलकर काम कर रहे थे। तो द इश्तिहार, इश्तिहार किसको कहते हैं बच्चे? नोटिफिकेशन को, ठीक है। इश्तिहार किसको कहते हैं? नोटिफिकेशन को। So hacked back to the pre British, pre British Hindu and Muslim past the glorified. अब यहाँ पर प्री ब्रिटिश का मतलब होता है ब्रिटिशर्स के आने से पहले हिंदू मुस्लिम कितने आराम से आपस में भाई भाई मिलकर रह, रहा करते थे। ब्रिटिशर्स आने के बाद फिर उन्होंने डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी को यहाँ पर लागू किया और इन दोनों को अलग कर दिया, हिंदुओं को अलग, मुस्लिम को अलग, हिंदुओं और मुस्लिम को आपस में दोनों को भड़का दिया एक दूसरे के खिलाफ, ठीक है। तो धीरे धीरे ये एक दूसरे की इनके बीच में दरार बनती चली गई। लेकिन वो कहते हैं कि पहले ये दोनों किस तरह से एक एकजुट होकर के काम कर, करते रहते थे, तो लोगों को उनका पास्ट याद दिलाया गया कि तुम अगर यूनाइट होकर के काम करोगे, एकजुट होकर के काम करोगे, तभी हमें कोई किसी काम में सफलता मिल सकती है, किसी काम में सक्सेस हो सकते हैं।
तो होता क्या है कि दोनों को अलग करने के लिए ईस्ट इंडिया कंपनी ने 1857 में the Britishers spent the 50,000 in incite the Hindu population. British East India Company ने पचास हजार रुपए इंडियन सोसाइटी को, हिंदू, हिंदू सोसाइटी को डेवलप करने में लगा दिया अगेंस्ट द मुस्लिम, लेकिन मुस्लिम्स को साइड कर दिया। अब यहाँ पर मुस्लिम चुप बैठेंगे, एक तरफ तो हिंदू अपलिफ्ट हो रहे हैं, मुस्लिम को बिल्कुल नीचा दिखाया जा रहा है, तो दरार होगी कि नहीं? एक भाई तो बहुत ऊपर उठ गया, दूसरा भाई नीचे नीचे गिरता जा रहा है, तो इस तरीके से दोनों में फूट डाल दी। ठीक है, नेक्स्ट करेंगे तो नेक्स्ट क्या आता है इसमें कि against the symbol of the operation, the land revenue settlement had imposed the land owners, both big and small, and the foreign commerce and the derived artisan and the weavers to ruin. Land revenue settlement has impose. अब ऐसा नहीं था कि विद्रोह एकदम से हुआ था, क्योंकि हर कोई यहाँ पर गुस्से में बैठा हुआ था। फार्मर्स थे वो अलग थे, क्योंकि ब्रिटिशर्स ने उनके ऊपर हाई टैक्स इंपोज किया था, तो कहीं कहीं ना कहीं वो भी बदला लेना चाहते थे ब्रिटिशर्स से, फार्मर्स। ठीक है, अब सिपाहियों को यहाँ पर बिल्कुल ही ऐसे बोला गया था कि तुम्हें, जैसे ईस्ट इंडिया कंपनी के सोल्जर्स भी उसमें वो होते थे, आ, काम करते थे उस आर्मी में, और हिंदू के भी काम करते थे, मुस्लिम्स के भी काम करते थे, अंग्रेज सिपाही भी थे। तो अंग्रेज सिपाहियों को तो बहुत अच्छी सैलरी दी जाती थी, जब कोई इनको सैलरी कम दी जाती थी, दूर दूर इनको लड़ाई पर भेज देते थे, उनको कोई खाना पीना सब लोग अपने खर्चे से सब पूरा का पूरा इसको अवेल किया करते थे। तो इस तरह से ये जो बेस बन रहा था ना, ये बच्चे बहुत टाइम पहले से ये बेस बनना स्टार्ट हो गया था। तो कहीं ना कहीं कभी ना कभी तो ये फूटेगा ना लोगों का गुस्सा, तो ये इस फॉर्म में लोगों का गुस्सा निकलता है, ये जो 1857 का रिवोल्ट है। तो every aspect the British rule was attack and the firangi accuse. तो हर कोई जो है इस ब्रिटिश राज से परेशान हो गया था, इसको हटाना चाहता था, खत्म करना चाहते थे, ठीक है। और इनको फिरंगी कह के बुलाया गया, फिरंगियों तुम भागो यहाँ से, right, destroy the way of the life and the familiar and the cherish, कि तुम भागो यहाँ से, हमें हमें जी लेने दो, हमें अपने तरीके से अपने आप को जी लेने दो, तुम भागो यहाँ से, और तुम हम पर ये जो इतनी रिस्ट्रिक्शंस लगाई हुई हैं इनको तुम लगाना बंद कर दो। नेक्स्ट आता है इमेज ऑफ द रिवोल्ट। अब ये इस इमेजेस के थ्रू रिवोल्ट को किस तरह से स्प्रेड किया जाएगा। बच्चे ये जो इमेजेस होते हैं, जैसे एग्जाम्पल्स आपके न्यूज़पेपर हो गए या पोस्टर्स हो गए या आर्ट हो गई या फिर स्पीचेस हो गई, इस तरीके से ये बहुत इफेक्टिव होती है और इनसे ही कोई मैसेज कन्वे होता है, स्प्रेड जब होता है लोग इसको इनको पढ़ते हैं और इनको एक तरह से आइडिया लग जाता है। Officer account of the colonial administration, the military man left their versions the letters and the diaries. तो left their left their versions and the letter diary. अब ये हमें 1857 के रिवोल्ट का कहाँ से पता चला?
इस रिवोल्ट का, तो कहीं ना कहीं से तो उस टाइम के अखबार, उस टाइम के न्यूज़पेपर पुराने हमारे म्यूजियम में जो भी लाइब्रेरी है वहाँ पर रखे होंगे, तो वहाँ से हमें उनकी कटिंग्स मिली और तब हमें पता चला कि उस टाइम में ईस्ट इंडिया कंपनी किस तरह से भारत पर रूल कर रही थी। ठीक है, the, the, uh, changing British attitude were evident through the innumerable memos and the notes, memos and the note assessment and assessment of the situation. तो ये बहुत सारी चीजें हमें पास्ट के बारे में जो बताती हैं, तो ये कौन बताती हैं? न्यूज़पेपर से, मैगजीन से, पोस्टर से, लेटर से, लोगों की स्पीचेस से, डायरी से, तो काफ़ी कुछ हमें इंफॉर्मेशन यहाँ से मिलती है। The stories of the revolt that were publish, अब ये जो, ये जो स्टोरी थी 1857 के रिवोल्ट की, ये पब्लिश होती है in the British newspaper and magazine, narrated in the glory detail the violence and the mutineers. अब कोई सैनिक होगा, वो लड़ाई से बहुत, एक बहुत बड़ी लड़ाई, अब मान लीजिए कोई कारगिल वॉर जब हुई थी तो उसमें कुछ सोल्जर बच गए, गए थे, तो जब उन्होंने आकर अपनी आँखों देखी कहानी अपने मुँह से बताई, वो कितना प्राउड मोमेंट होता होगा। तो सेम ऐसे ही जो 1857 की क्रांति में जो भी सिपाही बच गए थे, उन्होंने अपने जनरेशन को, अपने बच्चों को, अपने आसपास के लोगों को अपनी आप बीती सुनाई, राइट। और वो वही आप बीती जो जनरेशन टू जनरेशन जो है वो ट्रांसफर होती रही और इससे भी हमें इंफॉर्मेशन मिलती है। नेक्स्ट जो आता है वो नेक्स्ट आता है ये कि, अ, सेलिब्रेटिंग द सेवियर्स। अब British picture, British picture offer a variety of the, अब ब्रिटिशर्स भी कम नहीं थे, ब्रिटिशर्स ने भी इस तरह से पिक्चर्स बनानी स्टार्ट कर दी कि देखो हम कहाँ हैं और तुम कहाँ हो। तो वो इस तरह से अपना, आ, शाही अंदाज में वो लोग अपना जैसे घोड़े पे जा रहे हैं, जैसे इसमें दिखाया गया है ना कि वो लोग हॉर्स राइड कर रहे हैं और यहाँ पर उसको एक, एक इंडियन को इन्होंने वो बनाया हुआ है, उसको राइड, अ, ड्राइवर बनाया हुआ है उसको, ठीक है। तो इस तरीके से उन्होंने अपनी इमेजेस के थ्रू उनको लोगों को बताया कि अगर तुम्हें, तुमने भी अगर कोई इस तरह की एक्टिविटी की तो तुम्हें भी इसको सरप्रेस जब हम लोग करेंगे तो तुम्हें इस तरह की पनिशमेंट दी जाएगी। तो East British picture offer a variety of the images that were meant to provoke a range of the different emotion and the reactions, right? तो किसी को मारते हुए, किसी को चाबुक लगाते हुए, किसी को गोली मारते हुए, किसी को फांसी पर लटकाते हुए, तो इस तरीके से जब ईस्ट इंडिया कंपनी इंडियंस को ऐसी पिक्चर, ऐसी पोस्टर्स दिखाएँगी, तो उसका रीजन क्या था, उसका पर्पस क्या था कि वो इंडियंस में एक दहशत पैदा करना चाहती थी, एक, एक टेरर का जो एक वो, वो होता है ना कि, अ, एक लोगों का, लोगों को बताना चाहती थी कि हम लोग कितने खतरनाक हैं, हम लोग कितने जो हैं वो क्रूअल हैं, तो अगर तुमने कोई ऐसी एक्टिविटी तुम्हारे दिमाग में चल रही हो ना तो उसको निकाल दो, क्योंकि इस तरह की पनिशमेंट तुम्हें भी मिल सकती है अगर तुम इस तरीके के काम करोगे तो। Some of the commerce, uh, the, uh, commemorate the British heroes who saved the English and the, repressed of the rebels. अब ये कुछ हीरोज ऐसे थे जिन्होंने 1857 के रिवोल्ट को सरप्रेस कर दिया, उसको दबा दिया, उसको फेल कर दिया, चाहे टाइम लगा लेकिन ये रिवोल्ट जिस लेवल तक फैलना था उतना नहीं फैला और ईस्ट इंडिया कंपनी इसको दबाने में, इसको ख़त्म करने में कामयाब हो जाती है और हमारे इंडियंस जो है उनको पनिशमेंट मिलती है। तो ये इस तरह की पिक्चर जो है वो दिखाई गई है रिलीफ ऑफ लखनऊ में। तो relief of Lucknow was painted by the Thomas John Barker in 1859। तो इस तरह की ये जो पिक्चर है, पेंटिंग है, ये कौन बनाता है? थॉमस जॉन बार्कर बनाते हैं और इस पिक्चर का, इस पेंटिंग का नाम है रिलीफ ऑफ लखनऊ। यहाँ से वन मार्कर का क्वेश्चन बनता है, ठीक है। नेक्स्ट आता है कि English women and the honour of Britain. The British government was asked to protect the honor of inno-, innocent women and ensure that safety of the helpless children. E British East British government was asked to protect the honor of the innocent. अब East India Company, East India Company के जो ठीक है ऑफिसर्स थे, अब वो तो ठीक है वो, वो इसको सरप्रेस करने में लगे हुए हैं, जबकि इंडियंस ने घरों में, ब्रिटिशर्स के घरों में घुस घुस कर उनकी औरतों पर भी अत्याचार किए, उनको मारा पीटा, उनको ये किया। तो ईस्ट इंडिया कंपनी की तरफ से उनको इंश्योर किया जाता है, अ, ब्रिटिश गवर्नमेंट की तरफ से कि जो इनोसेंट है, जो बच्चे हैं, जो महिलाओं हैं, महिलाएँ हैं, उनको सेफली उनकी, उनकी प्रोटेक्शन जो है वो हमारी जिम्मेदारी है। तो उनको सेफली उनको बाहर निकाला जाता है। और जो इस, इस रिवोल्ट में जिस जो ब्रिटिशर्स की वाइफ जो होती थी उन्होंने अपने आप को डिफेंड किया, प्रोटेक्ट करने के लिए अगर उनको, आ, बंदूक भी चलानी पड़ी, लाठी डंडे भी चलाने पड़े, तो अपने आप को उन्होंने प्रोटेक्ट किया ना। तो इस तरह की प्रोटेक्शन को लेकर के ईस्ट इंडिया कंपनी बाद में उनको ऑनर भी करती है, उनको सम्मान भी देती है, right. Artist express that as well as the shape of this sentiment through their the visual representation of the trauma and the suffering. तो अगर कोई हेल्पलेस है, अगर मान लीजिए उन्होंने अपने आप को डिफेंड किया है, राइट, तो अपने आप को डिफेंड किया है, या ईस्ट इंडिया कंपनी ने ये भी बोला था कि तुम्हारी मतलब हमारी दुश्मनी औरतों और बच्चों से नहीं है, हम उनको कुछ नहीं होने देंगे। और इधर से जो हमारे ब्रि-, जो हमारे इंडियन सोल्जर्स थे, यानी कि जो हिंदू और मुस्लिम थे, वो घरों में घुस घुस कर लोगों के घरों को जलाना, उनकी, अ, जो भी महिलाएँ होती थी उनको मारना पीटना, उनको उनके साथ कोई बुरा काम करना। तो इस तरीके से यहाँ पर जो एक लेवल होता है किसका, अ, रिवोल्ट का, तो वो और ज़्यादा एक उलझन भरा हो जाता है कि एक तरफ तो ईस्ट इंडिया कंपनी इनोसेंट बच्चों को और औरतों को सिक्योर करने में लगी है, वहीं दूसरी तरफ हमारे इंडियन सोल्जर जो हैं वो इस तरह का काम कर रहे हैं। तो इस तरह से उनकी एक जो एग्रेसिवनेस थी, उनका जो गुस्सा था, वो इंडियंस पर फूट पड़ता है। तो उनको सप्रेस करने के लिए अब वो जी जान लगा देते हैं और बहुत ही कम टाइम में वो इनको स-, इनको सप्रेस करने में वो सक्सेस हो जाते हैं। और जो भी पकड़े गए थे, जो भी रिबेलियंस जो पकड़े गए थे, उनको हार्ड पनिशमेंट दी गई ताकि इस तरह की एक्टिविटी वो आगे कोई और ना कर पाए। नेक्स्ट आता है the performance of the terror. अब ये जो दहशत का ये जो आतंक का एक जो वो बन गया था ना, एक, अ, लोगों के मन में एक जो डर बैठ गया था कि अगर तुमने इस तरह की कोई एक्टिविटी की तो सरेआम तुम्हें फांसी पर लटका दिया जाएगा, सरेआम तुम्हें तोप के आगे लगा करके तुम्हें उड़ा दिया जाएगा। तो लोगों के मन में एक तरह का डर बैठ गया था और लोग धीरे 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 पीछे हटने लगे इस रिवोल्ट से। जो एकदम से लोगों का जो ये था ना, अ, कि अचानक कि एकदम से हम लोग जो है वो ईस्ट इंडिया कंपनी को या फिरंगियों को यहाँ से निकाल देंगे, अब वो धीरे धीरे कहीं ना कहीं कम होने लगा क्योंकि उन, उनके अंदर डर बैठ गया था इस तरह की पनिशमेंट को देख करके, राइट। तो the urge of the, uh, vengeance and the retribution was expressed in the brutal way in which rebels were executed. तो उनको फांसी पर सरेआम लटका दिया गया। अब उनको सरेआम फांसी पर लटकता हुआ देखकर भाई अपने आप की तो हवा फेल हो जाती है, उनको देख करके सामने, उनकी आँखों के सामने उनके भाइयों को मारा जा रहा है, तो एक तरह का डर तो रहेगा ना। नेक्स्ट उसको कह रहा है कि they were blown from the gun, उनको तोप के आगे लगाकर उनको वहाँ से उड़ा दिया जाता है। Image of these executions were widely circulated through the popular journalism. इस तरह की पिक्चर को क्लिक करके उन्होंने अपनी अखबार में, उन्होंने अपने आर्टिकल्स में उसको प्रिंट करवाया। जब ये लोगों के पास जाएँगे तो लोग डरेंगे और इस तरह की एक्टिविटी, इस तरह के काम करने से रुकेंगे। तो ओवरऑल क्या होता है, वो लोग इसमें सक्सेस हो जाते हैं और इस रिवोल्ट को सप्रेस कर देते हैं, दबा देते हैं। नेशनल इमेजिनरीज, नेशनल इमेजिनरीज का मतलब होता है the nationalist movement drew it inspire from the event of 1857। कुछ इतिहासकार कहते हैं कि इंडिया के इंडिपेंडेंस होने का ये पहला कदम था। इंडिया ने अपने लिए पहली बार उसको स्टेप आउट किया है कि पहली बार ये कदम उठाया है और ये अब कदम रुकने नहीं चाहिए, अब ये लगातार, आज नहीं तो कल ये फिर से उठेंगे, right. The national movement drew its inspiration from the events of 1857. A whole world nationalist imagination was woven around the revolt. सबकी नजर इस रिवोल्ट पर टिकी हुई थी कि आगे क्या होने वाला है और ईस्ट इंडिया कंपनी इसको किस तरीके से, अ, सरप्रेस करेगी। It was celebrated as the first war of the independence in which all the sections of the people of India came together to fight and against the imperial rule. इसमें बताया गया है कि ये एक ऐसा सेलिब्रेशन था जो कि इंडिया ने पहली बार अपनी आज़ादी के लिए उठाया हुआ एक कदम के रूप में इसको मनाया गया। सारे लोग, चाहे वो जिस भी कम्युनिटी से बिलोंग करते थे, हिंदू थे, मुस्लिम थे, सिख थे, कोई और था, सबने एकजुट होकर अंग्रेजों का सामना किया। तो कहीं ना कहीं ये आगाज हो गया था कि अब हम लोग चुप नहीं बैठेंगे और तुमसे टक्कर लेने के लिए, तुमसे बदला लेने के लिए और तुम्हें यहाँ से निकालने के लिए हम लोग तैयार हैं।
ठीक है। Art and the literature had help to keeping alive the memory of 1857। इस तरह की आर्ट्स, पेंटिंग, पिक्चर्स, बैनर्स, ये सारे पोस्टर्स, ये सारे हमें उस टाइम की याद दिलाते हैं। इस तरह के पिक्चर्स को, बैनर्स को पिक-, वो देख करके लोगों के मन में एक, एक देशभक्ति की भावना जागृत होती है। वो अपने देश पर मर मिटने के लिए तैयार होते हैं कि जब रानी लक्ष्मीबाई एक औरत होते हुए, एक महिला होते हुए इतनी बहादुरी के साथ लड़ सकती है तो हम क्यों नहीं लड़ सकते। मंगल पांडे जिसने अपनी जान की परवाह नहीं की, उसको सरेआम फांसी पर लटका दिया गया। तो इस तरह की इवेंट्स को देखकर लोगों के मन में एक देशभक्ति की भावना जागृत होती है। ठीक है, तो बच्चे ये था एक क्विक रिवीजन हमारे इस 1857 के रिवोल्ट का, rebels and raj का। ठीक है, उम्मीद करती हूँ कि आपको पूरा चैप्टर समझ में आ गया होगा। और अब थोड़ी सी काम की बात कर लेते हैं बच्चे। तो ये है हमारा महापैक, ये है महापैक विदाउट बुक, ये है महापैक विद बुक और ये है हमारा टॉपर्स बैच। इस टॉपर बै-, टॉपर्स बैच में हम आपको आपके ट्वेल्थ क्लास के साथ साथ में सी यू ई टी की भी तैयारी करवा रहे हैं। तो अभी तक जो बच्चे सोच रहे हैं कि अभी तक हमने कुछ नहीं पढ़ा, हमें history में कुछ नहीं आता, तो फटाफट से इस टॉपर बैच में आ जाओ। इस टॉपर बैच में आपके एग्जाम से पहले पहले सारी चीज़ों को, आ, सार, पूरा सिलेबस आपका करवा दिया जाएगा। तो जितना जल्दी एनरोल करोगे टॉपर्स बैच में, उतना जल्दी आप लोगों को फायदा होने वाला है। इसके अलावा अगर जो बच्चे मॉक टेस्ट से अपनी तैयारी करना चाहते हैं, सैंपल पेपर लेना चाहते हैं या ई बुक्स लेना चाहते हैं आर्ट्स की, तो उनके लिए भी यहाँ पर ADDA247 की तरफ से हर चीज़ उनको दी जा रही है। लेकिन बच्चे कोई भी चीज़, कोई भी कोर्स परचेज कर रहे हो, बुक परचेज कर रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, तो उसमें कोड लगाना मत भूलना। ये कोड है वाई फोर एट नाइन, इस पर मिलेगा आपको मैक्सिमम डिस्काउंट, जो कि कितना होगा, 17% का पूरा आपको डिस्काउंट मिलेगा। ठीक है, और जो भी बच्चे, जो भी बच्चे चैनल पर नए हैं तो उसको चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा अभी के अभी, कमेंट कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और लाइक कीजिएगा। कमेंट तो तुम बिल्कुल नहीं करते हो, है ना, तो कोई दो चार बच्चों के अलावा कमेंट तो करते नहीं हो कि कोई आपकी क्वेरी है, सेशन आपको कैसा लगा, कोई क्वेश्चन पूछना है आपको, तो कमेंट सेक्शन में लिखकर आप पूछ सकते हैं। इसकी पूरी की पूरी, अ, प्लेलिस्ट है, पीडीएफ है, वो सारी आपको अड्डा की ऐप पर मिल जाएगी। ADDA247 की मोबाइल ऐप को डाउनलोड कीजिए, वहाँ पर आपको सारी चीज़ें मिल जाएगी। ठीक है, तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट सेशन में। Till then take care, bye bye. और हाँ, अपनी तैयारी को जारी रखना है, प्रिपरेशन को बहुत अच्छे तरीके से करते रहना है, रेगुलर सेशंस को अटेंड करोगे तो बहुत हेल्प मिलेगी आपको। ठीक है बच्चे, एनसीईआरटी को फॉलो जरूर करना। Bye bye.